Hello everyone, welcome to our channel Udaan sapno ki। आज हम करने जा रहे हैं क्लास एट्थ की मैथ्स की वर्कशीट वर्कशीट नंबर थर्टी नाइन, जो कि आपकी डेट सेवनटीन दिसंबर की है। Addition and subtraction of algebraic expression. तो आपको एडिशन और सब्ट्रैक्शन सीखना है। इस टेबल को देखते हैं। 123 में 135 को ऐड किया 258 आया। फोर मैंगो में सेवन मैंगो को ऐड किया इलेवन मैंगोज आए। एट पेंसिल में सेवन पेंसिल को ऐड किया फिफ्टीन पेंसिल आई। अब फोर मैंगो और सेवन पेंसिल, क्या हम इनको ऐड कर सकते हैं? नहीं। Yes we can't add these things because these are not same. तो इससे क्या पता चलता है कि हम सेम चीज़ों को ही ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। We have observe from the above table that we can add and subtract same thing but we can't add the different things. In the same manner in algebraic expression we can't add unlike terms but we add and subtract like term. तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में हमने लाइक और अनलाइक सीखा था लास्ट वर्कशीट में, तो हम लाइक टर्म्स को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, अनलाइक टर्म्स को नहीं। For example four x y और सेवन एक्स वाई, ये दोनों क्या है? दोनों में देखिए एक्स वाई और एक्स वाई है, तो ये क्या है आपकी लाइक टर्म्स हैं। अगर four x y plus seven x y, तो इसको ऐड करके इलेवन एक्स वाई आ गया, माइनस करते हैं तो माइनस थ्री एक्स वाई आ गया। लेकिन फोर एक्स स्क्वायर वाई और सेवन एक्स वाई दोनों अनलाइक टर्म्स हैं, हम इनको ऐड नहीं कर सकते। अब और एग्जाम्पल समझ लेते हैं। Three a b plus eleven a b कितना आ गया? फोर्टीन ए बी, क्योंकि दोनों ए बी ए बी हैं तो हमने ऐड कर दिया। यहाँ देखिए यहाँ माइनस किया है तो माइनस टू एस जी आ गया। यहाँ देखिए सेवन और एट कितना हो गया? Fifteen F G, both like term. यहाँ देखिए इनको ऐड करना है तो फोर ए एस और सेवन ए एस दोनों एक जैसे हैं, दोनों में ए एस ए एस है, तो फोर और सेवन को ऐड करके इलेवन ए एस आ गया और यहाँ सिक्स लिखा हुआ है तो ये सिक्स एफ जी हो जाएगा। ठीक है, और एग्जाम्पल देखिए ऐड करना है। अब ऐड करने में सब्ट्रैक्ट करने में आपको दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। फर्स्ट आपको क्या करना है, जो भी पहले लाइन दी हुई है वो आप पहले लिख देंगे। ठीक है, सेकंड चीज़ जो सेकंड टर्म है, तो देखिए इसमें क्या करना है, जब भी आप सेकंड लाइन लिखेंगे नीचे तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि सेम टर्म को एक साथ लिखना है। एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर लिखना है, एक्स के नीचे एक्स लिखना है और बिना एक्स वाई वाले सिंगल नंबर को सिंगल नंबर के नीचे लिखना है। तो यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स स्क्वायर वाला कुछ नहीं है, ये फिर सिक्स एक्स है तो एक्स के साथ क्या आ जाएगा? एट एक्स, सिक्स एक्स के नीचे एट एक्स, ये सेवन है और ये फोर है तो सेवन और फोर हो गया। सेवन वाई, वाई जो है देखिए यहाँ पे सेवन वाई, ऊपर वाई नहीं है तो हमने सेवन वाई को अलग लिख देंगे। अब ऐड कर दीजिए सेवन वाई, सेवन और फोर इलेवन, सिक्स और eight fourteen x, seven x square.
अब सब्ट्रैक्ट में भी सेम वही करना है, ये ऊपर लाइन लिखी, इसके नीचे वही लिखना है, एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर, एक्स वाई के नीचे एक्स वाई, जेड के नीचे जेड। तो यहाँ इसके नीचे ये आ गया, लेकिन आपको देखिए सब्ट्रैक्ट किसमें से करना है, इसमें से करना है फ्रॉम। तो आप पहले ये लिखेंगे, इसके नीचे ये लिखेंगे, ठीक है। तो ये एक्स स्क्वायर के नीचे एट एक्स स्क्वायर हो गया, ये सब आप लिख लेंगे। सब्ट्रैक्शन में आपको क्या करना है, जो भी नीचे वाली लाइन होगी सबके साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस की जगह प्लस, प्लस की जगह माइनस, ये सब चेंज हो जाएंगे और आपको सॉल्व करने में यही साइन देखने हैं। यहाँ देखिए प्लस का एट और प्लस का फाइव कितना आ जाएगा, प्लस का थर्टीन, तो थर्टीन वाई स्क्वायर हो गया। यहाँ पे प्लस का फाइव और माइनस का नाइन, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का फोर, ये आ गया। यहाँ माइनस का सेवन और माइनस का सेवन, तो कितना हो जाएगा, माइनस का फोर्टीन आएगा, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है। माइनस का सेवन और माइनस का सिक्स कितना होता, माइनस का थर्टीन एक्स वाई। सेम ऐसे ही प्लस का फोर और माइनस का एट माइनस फोर, जो भी X square X Y Z X जो भी लिखा हुआ है साथ में वो आपको लिखना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चंस हैं, इनको हम देख लेते हैं कैसे करना है। ये देखिए क्वेश्चंस हैं, फर्स्ट क्वेश्चन जो है आपको ऐड करना है, प्लस ये मैंने सब अरेंज करके लिख दिया है, इनको ऐड करेंगे माइनस वन आएगा, सेवन और सेवन फोर्टीन हो गया, प्लस का सिक्स और माइनस का नाइन माइनस का थ्री हो गया, प्लस का फाइव और प्लस का एट थर्टीन हो गया। एक्स स्क्वायर के साथ एक्स स्क्वायर, एक्स वाई के साथ एक्स वाई, ये आपको ज़रूर लिखना है। सेकंड में भी आपको ऐड करना है, तो ये प्लस का नाइन माइनस का एट प्लस का वन हो गया, प्लस का एट प्लस का फोर प्लस का ट्वेल्व हो गया, सेवन और सिक्स को ऐड करेंगे थर्टीन हो गया, माइनस फाइव स्क्वायर का माइनस फाइव स्क्वायर हो गया। फिर जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें आपको सब्ट्रैक्ट करना है, तो पहले साइन चेंज करेंगे नीचे वाली लाइन के, ये माइनस का सेवन और माइनस का नाइन कितना हो जाएगा, माइनस का सिक्सटीन, प्लस का थ्री और माइनस का सेवन कितना हो जाएगा, माइनस का फोर, प्लस का फोर और माइनस का नाइन कितना हो जाएगा, माइनस का फाइव, माइनस का फोर और माइनस का नाइन कितना हो जाएगा, माइनस थर्टीन। तो ये सॉल्व हो जाएगा इजी। फोर्थ में देखिए, फोर्थ में भी सब्ट्रैक्ट करना है, आपको ये साइन देखना है, कुछ नहीं लिखा नंबर तो हम वो वन मान लेते हैं, तो प्लस का नाइन और माइनस का, सॉरी प्लस का वन प्लस का नाइन प्लस का टेन हो गया, माइनस का थ्री और माइनस का वन माइनस का फोर हो गया, प्लस का फोर और माइनस का वन थ्री हो गया, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। फिर फिफ्थ में आपको ऐड करना है, माइनस का प्लस का एट माइनस का नाइन माइनस एक्स हो गया, ये आपका सेवन है, प्लस का सेवन प्लस का सेवन फोर्टीन हो गया, प्लस का थ्री माइनस का नाइन माइनस का सिक्स हो गया, वन और एट कितना हो गया, नाइन एक्स स्क्वायर हो गया। फिर सिक्स में आपको माइनस करना है, यहाँ कुछ नहीं है, वन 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 मान लेते हैं, प्लस का नाइन और माइनस का एट, साइन चेंज हो गया ना, नीचे वाला मानने गए तो ये कितना आ जाएगा आपका नाइन में से वन गया, सॉरी वन है तो एट आ गया। ये माइनस का थ्री और माइनस का वन तो माइनस का फोर हो गया। यहाँ पे प्लस का फोर है और प्लस का वन है तो कितना आ जाएगा, प्लस का फाइव। तो A B C, A B B C ये सब आपको हर क्वेश्चन में उसके साथ लिखने ही लिखने हैं, ये मैं अलग से नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ आपकी वर्कशीट फिनिश होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.